नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. और ये वक्त हो चला है एक सवाल के जवाब को देने का। सवाल मुझे बड़ा अच्छा लगा, इंटरेस्टिंग लगा, तो मैंने सोचा क्यों ना हम इसका आंसर दें। तो क्वेश्चन पूछा है, वैसे तो दो तीन दो क्वेश्चंस हैं, लेकिन एक क्वेश्चन जो मुझे ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगा वो ये है कि hi the hi the I am a new subscriber, I got to know from one of my friends. My question is, दी क्या ट्विन फ्लेम शादी नहीं कर सकते? दी अगर किसी से ब्रेकअप हुआ है एंड वो ट्विन फ्लेम है तो क्या वो दोनों वापस रिलेशनशिप में आएंगे? Please tell. तो ये क्वेश्चन बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, इतना क्वेश्चन ये कॉमन हो चुका है अब कि आप सोच भी नहीं सकते। मैंने इस क्वेश्चन का कितनी बार शायद से जवाब दिया personal sessions में भी। तो कोशिश तो मेरी ये रहती है कि वो लोग रिलैक्स होके जाएं और चिल मारें, उसके बाद ज़्यादा सोचें ना इस प्रॉब्लम के बारे में। अब प्रॉब्लम है क्या? सबसे पहले तो क्वेश्चन, क्या ट्विन फ्लेम शादी नहीं कर सकते? ऐसा कुछ भी नहीं है कि कर सकते हैं या नहीं कर सकते, ये तो बिल्कुल उनके ऊपर है। उसके लिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ को समझना ज़रूरी है कि ट्विन फ्लेम्स होता क्या है, ट्विन फ्लेम का मतलब क्या है, ट्विन फ्लेम होने का मतलब क्या है। अगर आप ट्विन फ्लेम हो या आपको फील होता है, क्योंकि आपने कहीं किसी के मुंह से बचपन में नहीं सीखा, किसी स्कूल में आपने नहीं सुना, कॉलेज में भी नहीं सुना होगा ये इतना, अभी तो थोड़ा प्रेवलेंट हो गया है, बट फिर भी ज़्यादा लोग इस चीज़ से अट्रैक्ट नहीं होते हैं। एक रैपर है फॉरेन में, मशीन गन केली है रैपर का नाम, लेकिन उसके गाने को इतना पसंद नहीं किया गया मेरे ख्याल से, मुझे भी कुछ खास पसंद नहीं आया, क्योंकि उसने ट्विन फ्लेम को जैसा खुद समझा है वैसा ही वो दूसरों को बता रहा है। और वो अभी शायद ट्विन फ्लेम के उसमें घुसा नहीं है पूरी तरीके से। जब घुसेगा, क्योंकि शुरुआत में ये होता है, बहुत ऑब्सेशन फील होता है, यर्निंग फील होती है, पेन फील होता है। और जितने भी ये फेमस लोग हैं, जितने भी बहुत फेमस लोग हैं जो कि केवल अपनी आइडेंटिटी के बेसिस पे फेमस हुए हैं। देखिए फेमस अलग-अलग तरह के लोग पॉपुलर होते हैं। आजकल तो यूट्यूब पे ही कितने लोग पॉपुलर हो गए हैं, इंस्टाग्राम और यूट्यूब पे, उन्हें किसी की ज़रूरत नहीं है ऐसे कि कोई उन्हें स्पॉट करे और उन्हें काम दे और इस तरह से। तो बहुत से तरीक़ों से आप पॉपुलर हो सकते हो, लेकिन अगर आप बहुत जेनरस वे में और मतलब आपका दिल काइंड हार्टेड है, आप कंपैशनेट हो, एम्पैथेटिक हो और आप सिर्फ अपना नहीं सोच रहे हो, आप और लोगों का भी सोच रहे हो, आप लोगों के जीवन में कुछ दे रहे हो, उन्हें कुछ बांट रहे हो, तो आप अगर उसके थ्रू आप इनकम करते हो या उसके थ्रू आप पॉपुलर भी होते हो तो वो बहुत अच्छा होता है, क्योंकि ऐसे लोगों का वैसे ही ईगो बहुत मेल्ट हो चुका होता है। हो सकता है भगवान ने उनको एक माइक की तरह भी रखा हो कि यार ये वॉइस बने बहुत लोगों की। कोई लोग ऐसे होते हैं जो बुज़ुर्गों का ध्यान रख रहे हैं, कोई लोग ऐसे होते हैं जो ब्रॉथल्स की लड़कियों का, बच्चों का, जो ब्रॉथल में पैदा होते हैं उन बच्चों का ध्यान रख रहे हैं, कोई ऐसे हैं जो एनिमल्स की बहुत सेवा कर रहे हैं, कोई गऊ माता की कर रहा है, कोई स्ट्रीट एनिमल्स की कर रहा है, और कोई ऐसे हैं जो कि जो ये थेरेपी का काम करते हैं, दूसरों को समझाना, काउंसिल करते हैं, उनको लाइफ का बड़ा एक्सपीरियंस होता है। और हर फील्ड में ऐसे लोग हैं जो आजकल सोशल मीडिया पे दिख रहे हैं। कोई जजेस ऐसे बहुत फेमस हो जाते हैं केवल जजमेंट देने की वजह से और कैसे केस चलता है उसके बेसिस पे। वो लोगों से इतने अच्छे से बात करते हैं जो उनकी कोर्ट में आते हैं, जिसको कड़ा दंड देना होता है उसे कड़ा दंड देते हैं। कुछ तो हर क्रिमिनल को भी और हर व्यक्ति को भी ऐसे ट्रीट करते हैं जैसे किसी परिवारजन को ट्रीट किया जाता है कि देखो तुमसे गलती हो गई है, कोई बात नहीं, पर तुम आगे ये कर सकते हो, वो कर सकते हो। बहुत स्ट्रिक्ट भी रहते हैं और बहुत लविंग भी रहते हैं। तो ऐसे लोगों ने अपने आप को, अपनी जो ईगो है उसको मार दिया होता है। तो भगवान उनको एक जॉब देते हैं कि तुम ये करो भी और सब देखें भी, औरों को भी देखने दो। फिर ऐसे लोगों के साथ बहुत प्रॉब्लम्स भी आती हैं लाइफ में, बहुत चैलेंजेस भी आते हैं। इवन कई बार तो केसेस के बीच में आप देख लेते हो कि कितनी नेगेटिव एनर्जी होती है। पुलिस में ऐसे लोग हैं, हर जगह ऐसे लोग हैं, डॉक्टर के प्रोफेशन में है। मैं एक ऐसे डॉक्टर को जानती हूँ जिनके पास अगर आप इलाज करने जाओगे, आप हंड्रेड परसेंट ठीक भी हो जाओगे, लेकिन वो भी किसी मास्टर को फॉलो करते हैं तो हमेशा पेशेंट को कोई मोटिवेटिंग बात बोल के पहले ठीक करते हैं कि स्ट्रांग बनो, होश में आओ, कुछ नहीं होगा तुम्हें, ये लो गोली खाओ, इसके बाद ठीक हो जाओगे। आधे तो वो बातें सुन के ठीक हो जाते हैं और आधा वो प्लेसिबो इफेक्ट भी हो जाता है, दवाई कुछ भी खाएं लेकिन बहुत अच्छा असर होता है उन पे, क्योंकि हर व्यक्ति को एक पुश चाहिए, एक धक्का चाहिए। वैसा नहीं कि गिरा दिया धक्का, एक वो धक्का भी होता है। तो कई इन्फ्लुएंसर्स और कई पॉपुलर पीपल, कई फेमस लोग वो वाला धक्का मारते हैं जिससे आदमी गिर जाता है, उसका पतन हो जाता है। ऐसे लोग क्या समझेंगे, फिर वो कुछ भी बोलते रहते हैं, कुछ भी करते रहते हैं, और वो भी दुखी हैं, वो भी दुखी हैं बहुत। अगर वो सुखी होते, अगर उनके मन में शांति होती, सुख होता, तो इतनी फालतू की अटेंशन की उनको क्या ज़रूरत पड़ती। बेकार की अटेंशन, उस अटेंशन को पाने के लिए खर्चे करते हैं, मार्केटिंग बजट होता है। मैं तो मार्केटिंग से हूँ तो बैकग्राउंड तो मेरा मार्केटिंग का है, तो मैंने तो देखा है वो लोग किसी पे चवन्नी नहीं खर्च करेंगे, किसी को खिलाएंगे नहीं, जहाँ जाते हैं हमेशा फ्री क्या है, what can I get, deals, ये वो। लेकिन अपनी ईगो की मसाज करने के लिए और अपनी वाहवाही करने के लिए इतना पैसा, करोड़ों रुपया खर्च करते हैं। हर साल उनका एक बजट फिक्स्ड होता है कि भैया इतने पैसे लगेंगे ताकि मैं चलता रहूं, मेरा नाम चलता रहे। मेरा नाम, उसका नाम नहीं, ना उसका नाम ना उसका काम, उसकी उल्टी दिशा में जाते हैं, अपनी पूजा कराना चाहते हैं, गॉड बनना चाहते हैं, एक <clears throat> ऐसा गॉड जिसकी पूजा लोग केवल बहुत ही ज़्यादा उसकी एक्सटर्नल चीज़ों के लिए कर रहे हैं, या उसकी शक्ल के लिए कर रहे हैं, या उसकी स्टाइल के लिए कर रहे हैं, या एक्टिंग के लिए कर रहे हैं, या कुछ भी। और कहीं ऐसे इस फील्ड में भी लोग हैं, इस फील्ड में भी ऐसे लोग हैं जो बहुत अच्छी मूवीज़ बनाते हैं, जो बहुत अच्छा कंटेंट, अब तो बहुत कम है ऐसे लोग, ब्लैक एंड वाइट एरा में और उस टाइम में तो बहुत थे ऐसे।
जो गॉड्स की पिक्चरें भी बनाते थे, कितने लोगों ने रामायण बनाई है, तुलसीदास जी के ऊपर मूवी बनाई है, बहुत सारे सेंट्स के ऊपर बनाई है, मीरा के ऊपर बनाई है, महाभारत बनाई है, कितने ऐसे लोग हैं जिन्होंने लोगों को ऐसी चीज़ बना के दे दी कि जिसका कोई रिप्लेसमेंट ही नहीं है। इतनी बढ़िया, आज से 20 20 30 30 साल पहले जब टेक्नोलॉजी नहीं थी, एनिमेशन नहीं था, वीएफएक्स नहीं था, कुछ भी नहीं था, उस टाइम पे इन्होंने ऐसी ऐसी चमत्कारिक वो जो मिरेकल्स होते हुए दिखाए हैं ऑन स्क्रीन। कितनी दिन रात की मेहनत, कितने क्रूज का घर चलता है, कितने जो काम करने वाले होते हैं उनका घर चलता है। उनमें क्या दुखी लोग नहीं है? वहाँ भी दुखी लोग हैं, वहाँ पे भी ऐसे लोग हैं जो भगवान का रोल कर रहे होते हैं और अंदर से राक्षस होते हैं, लेकिन फिर भी वो लोगों को जो प्रेजेंट करते हैं वो उनको अपलिफ्ट करता है। एक धक्का ऐसा है जो आपको आगे बढ़ाता है, चलो आगे बढ़ो, और एक धक्का होता है जो आपको नीचे गिराता है। तो ट्विन फ्लेम्स के वर्ल्ड में ये समझना ज़रूरी है कि ट्विन फ्लेम भी यहाँ क्यों आए हैं, पॉपुलैरिटी के लिए आए हैं, पैसा कमाने के लिए आए हैं, क्या करने के लिए आए हैं, या लोगों को खुशियाँ देने के लिए आए हैं, लोगों को रिलैक्स करने के लिए आए हैं, शांत करने के लिए आए हैं, या उनको कॉन्फिडेंस देने के लिए आए हैं। सबसे पहले आपको समझना है कि ट्विन फ्लेम एक एनर्जी है, कोई व्यक्ति विशेष कभी ट्विन फ्लेम नहीं होता। ये बंदा ट्विन फ्लेम है, वो बंदा अगर ट्विन फ्लेम भी है तो वो उस एनर्जी की वजह से ट्विन फ्लेम बन गया है। ट्विन फ्लेम जिसका एक्सपीरियंस हो रहा है इस दुनिया में, ये क्या है ये दुनिया जिसके बारे में ना कभी स्कूल में सुना ना कॉलेज में सुना, और अचानक से जिस जिसके जीवन में ये नाम ये शब्द आ गया वो तो भैया उसी के ही उसी की धुन में फिर अब हो गया सवार, क्योंकि वो एक ऐसा पाथ है कि रोमांटिक इल्यूजन के थ्रू सच्चे प्यार तक जाने का रास्ता है ट्विन फ्लेम असेंशन जर्नी। इससे ज़्यादा स्पष्ट शब्दों में मैं क्या बोलूं, ठीक है। तो एक एनर्जी होती है जो कि दो डुअल एनर्जी है एक व्यक्ति के अंदर, मैस्कुलिन भी उतनी ही है, फेमिनिन भी उतनी ही है, लेकिन उनको अपनी ही इस एनर्जी को समझना होता है। तो जब पैदा होते हैं तब ब्लेंडेड एनर्जी में होते हैं, तब प्योर एनर्जी में होते हैं। फिर धीरे धीरे जो टेम्पलेट्स उन्होंने चूज किया है एज अ वॉलंटियर, इस दुख में मुझे जाना है, इस सुख में मुझे जाना है, ऐसे माता पिता देखने हैं, ऐसा स्कूल देखना है, ऐसा कॉलेज, जहाँ जहाँ पे दिक्कतें हैं वो वहीं जगहों पे जन्म लेते हैं। बहुत सारे एरियाज भी हो सकते हैं किसी के अंडर, किसी के पास एक स्पेसिफिक एरिया भी हो सकता है। वो तो जो मास्टर्स की मर्जी है, जो गुरु की मर्जी वही होगा एंड ऑफ द डे. और ऐसा नहीं होता कि गुरु ने भी फोर्स किया होता है, नहीं, गुरु खुद इतना संघर्ष करते हैं कि उनके डिसाइपल्स का भी मन करता है कि हम इन्हीं के मार्ग पे चलें। जब गुरु इतना कुछ कर रहा है, जब मेरे गुरु मेरे मास्टर इतना सब कुछ कर रहे हैं, तो मैं क्यों ना करूं, मैं कैसे पीछे रह जाऊं। वो कह रहे हैं कि प्लैनेट अर्थ में बहुत ज़रूरत है, मैं जन्म ले रहा हूँ, जबकि उनका इतना हायर वो है एनर्जी, उनके लिए उनकी वाइब्रेशन में जिसमें वो रहते हैं, उनको कभी जन्म लेने की, एक जन्म लेने की भी ज़रूरत नहीं है इस प्लैनेट पे, कभी आने की ज़रूरत नहीं है। बट वो यहाँ आते हैं, कभी गरीब घर में पैदा होते हैं, कभी अमीर घर में पैदा होते हैं, कभी इस मुसीबत से जूझते हैं, कभी उससे जूझते हैं। आज राजा राम की आज तक दस हजार साल हो गए, अभी तक उनकी पूजा होती, क्यों? क्योंकि पैदा वो भले ही राजा के घर में हुए थे, भले ही राजा थे, भले ही क्राउन प्रिंस थे, लेकिन जीवन में उन्होंने वो सारे दुख उठाए जो हर आदमी और हर एरिया में उठाए, जंगलों में भी रहे, अपने मेहनत पे काम किया, खुद लकड़ी काटी, खुद खाना बनाया, खुद सारी चीज़ें करी, खुद अपने कपड़े धोए, वनवासी तपस्वी बन के घूमे। संन्यासी नहीं बने थे वो, क्योंकि वो संन्यासी वाले मार्ग में नहीं थे। ट्विन फ्लेम्स भी सन्यास वाले मार्ग में नहीं होते। ट्विन फ्लेम्स के भी जो असली आराध्य हैं, जब तक ट्विन फ्लेम्स श्री राम नाम का सिमरन चैंट रामायण नहीं समझेंगे, अध्ययन नहीं करेंगे मेटाफिजिक्स का, वो अपने असली जोन में कभी आ ही नहीं पाएंगे। जब तक वो मायावी लोगों के पीछे घूमेंगे, मायावी के पीछे घूमेंगे, तब तक कुछ नहीं होगा। सारे इस धरती पे जितने भी मायावी हैं वो आज भी, चाहे रावण मर गया था तब, पर आज भी वो उसी के ही अंडर काम कर रहे हैं, क्योंकि वो डीमन लॉर्ड है, वो हर त्रेता में पैदा होता है। रावण इनफैक्ट बहुत एज में बड़ा भी था। रावण का जन्म भी भारत में ही हुआ था। भारत में ही बहुत महान संत पैदा हुए हैं, बहुत से मास्टर्स पैदा हुए हैं, बहुत से भगवान। भगवान शब्द भी मैं आपको बताती हूँ, भगवान तो बहुत लोग हैं धरती पे इस वक्त, गॉड्स और गॉडेसेस इस वक्त प्लैनेट में बहुत हैं। भगवान से ऊपर की स्टेज होती है अरहंत, अरहंत से ऊपर की स्टेज होती है बुद्ध, और इन सब से भी ऊपर होते हैं मास्टर्स, क्योंकि मास्टर्स को यहाँ आने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर कोई व्यक्ति एक बार बुद्ध बन गया, बुद्ध की स्टेज पे पहुंच गया, बुद्ध बनना केवल सिद्धार्थ गौतम की मोनोपोली नहीं थी, बहुत से बुद्ध हुए हैं इस प्लानट पे। Siddhartha Gautam was one of the Buddha. Usually Buddha जब हो जाते थे तो वो हो गया ना सारा काम, एनलाइटनमेंट सब हो गया, तो वो अलग हो जाते थे। लेकिन गौतम बुद्ध ने क्या किया था, उन्होंने अपनी जो शिक्षा थी वो पूरे जीवन सेवा ही करते रहे, क्योंकि गौतम बुद्ध को ये था कि ये मौका मुझे दोबारा नहीं मिलेगा, क्योंकि मैं अब प्लानट पे नहीं आ सकता। जिन्होंने किया अलग तरीके से भी हो सकता है किया हो, बुद्ध तो बुद्ध होते हैं। एक बुद्ध का मैंने पढ़ा था, वो मजदूर थे, मजदूरी करते थे, पर वो बुद्ध थे, वो बुद्ध की स्टेज पे पहुंच गए थे, फिर भी पूरा जीवन मजदूरी करते रहे। एक है निसर्गदत्ता महाराज, वो पढ़े लिखे भी नहीं थे, वो बीड़ी के कारखाने में काम करते थे, उनका छोटा सा घर था, वो कभी बाहर नहीं गए, पर देश विदेश से लोग उनसे मिलने आते थे। वो कौन सी एनर्जी थी, वो कौन सी वाइब्रेशन थी जो इतने सारे विदेशी, इतने सारे फॉरेनर्स उनसे मिलने आए। कईयों ने उनकी चीज़ों को रिकॉर्ड किया, उनकी बातों को, और फिर उनकी बोली गई बातों की किताबें बनी हैं, आज तक लोग पढ़ रहे हैं। मैंने भी अपनी असेंशन जर्नी में निसर्गदत्ता महाराज की बुक पढ़ी है, I am that करके एक बुक है, बहुत अच्छी बुक है, और उनकी और भी चीज़ें पढ़ी। तो मैं बहुत इम्प्रेस हुई कि वो व्यक्ति इतने एनलाइटेंड है, फिर भी वो बीड़ी के कारखाने में काम करते हैं, फिर भी वो एक नॉर्मल जीवन जीते हैं एक लेबर क्लास व्यक्ति का। क्यों? ये हैं बहुत पावरफुल सोल्स। सबने गुरु को पहले प्राप्त किया, फिर गुरु के मार्ग पे चले या गुरु की सरेंडर कर दी। इवन जिस वर्ल्ड में ट्विन फ्लेम्स पैदा हुए हैं, ये एक मॉडर्न और कल्चरल, एक ईस्टर्न और वेस्टर्न का मिश्रण है जिस समय में हम पैदा हुए, ट्रांजिशनल टाइम है, और यहाँ पे सारी करेक्शन होनी है इस वक्त, क्योंकि अब हम असेंडिंग द्वापर में हैं। तो कितने लोगों को तो ये भी नहीं पता कि कलयुग खत्म हुआ है, क्योंकि कई लोग ये सोचते हैं कि कलयुग जैसे ही खत्म होता है सतयुग आ जाता है। नो, कलयुग के खत्म होने के बाद फिर असेंडिंग द्वापर आता है, फिर असेंडिंग त्रेता आता है और फिर जाके सतयुग आता है, क्योंकि सारी गंदगी को साफ करना होता है सतयुग तक पहुंचते पहुंचते। तो सतयुग में तो अभी बहुत टाइम है, लेकिन हम एज ऑफ असेंशन में एंट्री मार चुके हैं। और कितने सारे ट्विन फ्लेम्स हैं जो 1900 के बाद ही आए हैं, वर्ल्ड वॉर 1 2 के बाद आने शुरू हुए हैं, और ज़्यादा नहीं आए, ज़्यादा समय के लिए नहीं आएंगे। ये ये कॉन्सेप्ट ही ऐसा है, ये कुछ ही टाइम के लिए आता है और उसके बाद ये लोग ही आगे धरती का जनरेशन से जनरेशन को पास ऑन करने के लिए इंफॉर्मेशन आए, जनरेशन सुधारने आए हैं। तो क्या आसान काम है जनरेशन सुधारना? तो इसमें शादी, engagement, romance, love, divorce, single, no शादी, नथिंग, यहाँ पे सब है। कोई भी व्यक्ति ट्विन फ्लेम हो सकता है, उसके अंदर वो एनर्जी होनी चाहिए बस। पहले वो ब्लेंडेड में पैदा होता है व्यक्ति, उसके बाद मैस्कुलिन से स्टार्ट करता है। हाँ, नॉर्मली पोलराइज मैस्कुलिन ही पहले आता है, फिर पोलराइज फेमिनिन आती हैं जिसमें कुंडलिनी जागृत होती है जहाँ पे, फिर उसके बाद ब्लेंडेड एनर्जी वापस आनी शुरू हो जाती, तब वो बंदा असलियत में ट्विन फ्लेम एनर्जी में घुसता है, ट्विन फ्लेम बन जाता है। जब यूनियन हो जाता है, ये मैस्कुलिन फेमिनिन पहले तो बैलेंस होंगे, पहले अनबैलेंस्ड होते हैं, फिर बैलेंस होने लगते हैं, फिर ब्लेंड होने लगते हैं, फिर डुअलिटी से सिंगुलैरिटी में जाते हैं। आप मेरा रैप सॉन्ग है मेरे इंग्लिश चैनल पे, डुअलिटी टू सिंगुलैरिटी के नाम से ट्विन फ्लेम सॉन्ग, उसको देखो। फिर दूसरा सॉन्ग है जस्ट बी, वो भी ट्विन फ्लेम सॉन्ग है, उसको देखो। और तीसरा अब आने वाला है divine feminine rage,
I'm always high and I don't even try. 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 I'm not perfect, but I'm truly me. Like the blooming flowers, my soul is free. It's free from the labels that you gave me. You are weak and manipulating, blaming your family, blaming your legacy, blaming your life.
तो ये आने वाला है जल्दी, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब करो, उधर भी करो इधर भी करो, क्योंकि कंटेंट में क्या होता है ना, अब जैसे मैं ये सारी बातें फ्लो में बोल रही हूँ, तो मैं ये सब एकदम कॉपी पेस्ट करके थोड़े ना इंग्लिश में बोल पाऊंगी, तो मेरे अंदर से आ रहा है मुझे हिंदी में बोलना है तो मैं हिंदी में बोल रही हूँ। अगर ये क्वेश्चन मुझे बहुत अच्छा लगा मैं इंग्लिश में भी बोलूँगी, बट ऐसा थोड़े ना कि point by point, word by word, same to same, ऐसा थोड़े ना होता है। तो जिस वक्त जो फील आ रहा है, जो अंदर से आ रहा है, जो चैनलिंग हो रही है, वही मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। और ये भी चैनलिंग जो है ये मेरे मास्टर्स की वजह से हो रही है। इवन ये जो क्वेश्चंस के भी आंसर्स होते हैं, ये चैनलिंग होती है सारी, तभी इसमें इतनी करेक्ट तरह की इंफॉर्मेशन वो देते हैं। हमारा काम है सिर्फ बोलना, हम तो प्रोजेक्टर हैं बस, that's it. As per human design also I am a 5.2 project, मैं नहीं कर रही हूँ, वो कर रहे हैं, वरना एक नॉर्मल पर्सन के बस की बात नहीं है इतना सब बोलना, तो वो बुलवाते हैं। ये मत सोचना कि ये लड़की बहुत अच्छा बोल रही, वाह वाह ग्रेट, हमारी क्या वो है औकात बोलने की।
जब आप लो एनर्जीज में होते हो तब बोल पाते हो, जब कुछ पता नहीं होता बोल पाते हो, जवाब तक नहीं दे पाते। कुछ लोग आके बोल देते हैं अरे तुम शादी कब करोगी, तुम्हें शादी ही नहीं करनी, उस टाइम कोई जवाब नहीं आता। पर जैसे ही असेंशन हो जाता है, जवाब पे जवाब, ले जवाब, और चाहिए। हाँ, तुमने करके क्या उखाड़ लिया, तुम तो कल ही मुझसे बोल रहे थे या दस साल से सुन रहे तुम्हारा रोना, शादी नहीं की होती तो बहुत सुखी होते, कहाँ फंस गए शादी करके। तुम हमें बता रहे हो शादी कर लो, पहले अपनी तो हालत सुधार लो, खुद तो तुम रोते हो दिन भर शादी करके। कई होते हैं जो आके कुछ भी एडवाइस दे देते हैं, तो मैं ना अपना ये जो कोई प्रोफेशन है ये मत करो। ये सिर्फ लड़कियों के लिए नहीं है, सबके लिए ये वीडियो, लड़के लड़की सबके साथ होता है ये। जेंडर का भी ट्विन फ्लेम से कोई कनेक्शन नहीं है, क्योंकि <clears throat> ये लोग जेंडर्स के लिए भी तो वर्क करने आए ना, जो यहाँ पे जेंडर इम्बैलेंस हो गया है, जो इनइक्वालिटी हो रही है, जो टॉक्सिक फेमिनिन टॉक्सिक मैस्कुलिन, जो सेक्रेड फेमिनिन और सेक्रेड मैस्कुलिन को जो टॉर्चर दे रहे हैं धरती पे, टॉक्सिक फेमिनिन एंड मैस्कुलिन हमेशा सेक्रेड मैस्कुलिन और फेमिनिन को ही तंग करते हैं। तो पहले इनको इसको भी समझना है। वो ये सिर्फ नहीं है कि ये शरीर से आदमी या औरत है तो इसकी टॉक्सिसिटी का लेवल ये है, टॉक्सिसिटी तो किसी में भी हो सकती है। और कई लोगों को जब मैं ये समझाती हूँ कि आपकी प्रोग्रामिंग हुई है, तो वो तो अपने ही फैमिली को ही ऐसे उनके पीछे पड़ जाते हैं हाथ धो के। और ये भी फेज आता है, इसमें कोई गलत बात नहीं है, फैमिली भी पीछे पड़ जाती है, क्या करते रहते हो सारा दिन, क्या उलझलूल पढ़ते रहते हो, क्या वीडियोस देखते रहते हो, अरे तुम वहाँ कहाँ चले गए, यहाँ कहाँ, पहले ये सब बहुत होता है। फिर धीरे धीरे जब असेंशन अपना जादू दिखाता है तो सब रिलैक्स होने लग जाते हैं, क्योंकि बंदा रिलैक्स हो गया, उसने अपने आप को एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ मैं थोड़ा अलग हूँ, हाँ मेरे को अकेले रहना है। कई ऐसे ट्विन फ्लेम्स हैं जो ए सेक्सुअल मैरिजेस में हैं, ए सेक्सुअल मैरिजेस भी हो गई बताओ, पर बहुत खुश है। पहले के जितने भी तपस्वी होते थे, साधु होते थे, वो भी तो शादियां करते थे। कितने तो ऐसे तपस्वी जिन्होंने शादियां करी हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि शादी नहीं कर सकते, कर सकते, किसी से भी कर सकते। अगर होनी लिखी होगी तो ना चाहते हुए भी हो जाएगी। अगर होनी है ना कोई चीज़, सब कुछ प्रीडेस्टिन्ड, अगर लिखा हुआ है, मकतूब है, तो वो होके ही रहेगी। और अगर नहीं लिखा होगा ना तो कर लो लाख चीज़ें, लाख लाख जतन, लाख प्रयत्न, नहीं होगी। इसीलिए अपनी किस्मत को एक्सेप्ट करो। जिसकी लेट होनी लिखी उसकी लेट ही होएगी, जिस बेचारे की जल्दी होनी लिखी, आजकल के ज़माने में तो मुझे तो लगता है जल्दी होने वालों के ज़्यादा दुख हैं, इतनी जल्दी हो जाती है कुछ समझने का मौका ही नहीं मिलता, और फिर धीरे धीरे लगता है अरे यार कहाँ फंस गए। ऐसा भी हो रहा है, सब कुछ हो रहा है, तभी तो इतने डिवोर्स हो रहे हैं। कुछ ऐसे हैं जो तीन तीन शादियां कर चुके हैं, फिर भी मेरे पास आते हैं थेरेपी कराने की अब चौथी कैसे होगी। तो मैं उनको कहती हूँ यार तीन करके तुम्हारा पेट नहीं भर रहा, अब उनको तो करने दो जिनकी एक भी नहीं हुई, तुमको चौथी भी करनी है अब।
वो भी ट्विन फ्लेम है, सोचो, दुखी वो भी हैं। धीरे धीरे उनको समझ में आएगा जिस चीज़ को वो बाहर ढूंढ रहे हैं वो बाहर है ही नहीं, <laughs> कितना भी ढूंढ लो बाहर नहीं मिलेगा वो। तो इसलिए मैं बार बार आप लोगों को कहती हूँ कि पहले तो इन सारी स्टूपिड बातों से निकलो, क्योंकि कईयों की नहीं हो पा रही है तो कईयों को करनी है, कईयों की टूट गई है, कईयों की ऑलरेडी शादी है और उनको लगता है कोई बाहर ट्विन फ्लेम मिल गया है। ट्विन फ्लेम लाइसेंस नहीं है एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर करने का और चीटिंग करने का, ये कोई लाइसेंस नहीं है। कई लोग इसको लाइसेंस की तरह यूज़ कर रहे हैं, वो तो मेरा ट्विन फ्लेम है, मेरे को तो पति में या पत्नी में इंटरेस्ट ही नहीं आ रहा, मुझे ट्विन फ्लेम के साथ ही सब कुछ करना है। ट्विन फ्लेम रिलेशनशिप इतने सेक्सुअल नहीं होने चाहिए। अगर सेक्सुअल हैं बहुत ज़्यादा तो धीरे धीरे वो हट हट जाएगा। अगर वाकई में आप इनर वर्क करोगे तो ये लस्ट जो है ना, ये सबसे पहले निकलेगी खिड़की से बाहर, और बहुत बेकार चीज़ होती है लस्ट। तो लस्ट का ही एक छोटा रूप है ऑब्सेशन। कई लोगों को किसी इंसान से, किसी स्पेसिफिक पर्सन से इतना ऑब्सेशन हो जाता है, दिन रात उसी की बातें सोचते रहते हैं। हाय मेरा दिल चुरा के ले गया, चुराने वाला मेरा कातिल। गाना भी देख लो कितना स्केरी है, मेरा कातिल, मुझे मारने वाला मेरा दिल चुरा के ले गया। हम तो अभी हंसी मजाक कर रहे हैं, बट एक्चुअली में प्लानट में ऐसे लोग हैं जो दूसरों को मार के उनका दिल खा जाते हैं।
अब नेटफ्लिक्स पे एक डॉक्यूमेंट्री डॉक्यू सीरीज आई है जेफरी डामर नाम के सीरियल किलर के ऊपर, जो नंबर वन पे ट्रेंडिंग चल रही थी, पूरे वर्ल्ड में लोगों ने देखी है। वो यही तो करता था जो इसमें गाने में है, वो लोगों को फंसाता था, किसी भी क्लब में चला जाता था, होमोसेक्सुअल था तो आदमी ही उसका टारगेट थे, उनको फंसाता था, उनसे प्यार भरी बातें करता था, जिसको जो चाहिए उसको वो देने का। किसी को होता है कि सिर्फ एक सेक्सुअल रिलेशनशिप चाहिए, वन नाइट स्टैंड चाहिए, तो ऐसी ही जगहों में जाता था जहाँ पे ऐसे लोग मिले जो बहुत ड्रिंक कर रहे हैं, स्मोक कर रहे हैं, ऑलरेडी नशे में हैं, तो उनसे जा जा के मीठी मीठी बातें करता था, उनको बिल्कुल लट्टू कर देता था, दिखने में भी स्मार्ट था। फिर उनको अपना ले जाके उनको मार के उनकी बॉडी को रख लेता था, और कईयों का उसने दिल भी खा लिया। उसने बोला मैंने ऐसा इसलिए किया, अब उसको कई लोग ने कहा कि तू पागल है, तू इंसेन है, तो उसने कहा नहीं मैं ऐसा ही हूँ, मैं बाय बर्थ ऐसा हूँ। और जब वो पैदा हो रहा था, जब उसकी माँ प्रेग्नेंट थी, तो उसकी माँ वो पागल हो गई थी, उसकी माँ इतनी उसने गोलियां खाई, एक एक दिन में छब्बीस छब्बीस गोलियां भी खाई उस औरत ने। कई लोग उसकी माँ को भी ब्लेम करते हैं, कहीं ना कहीं कहते हैं कि इसकी प्रोग्रामिंग ऐसी इसलिए क्योंकि इसको माँ ने प्यार नहीं किया, इसको कोख से ही नफरत मिली, या इसको जैसे ही कोख में आया तो इसकी माँ ने इतनी मेडिसिन खा ली, इतनी सब्सटेंस, इतने केमिकल खा लिए कि वो ऐसा हो गया। फिर कई लोगों ने कहा कि उसको हर्निया का कोई ऑपरेशन हुआ तो उसके बाद से वो ऐसा हो गया। उसका फादर कहता है कि मैंने भी उसको सिखाया कैसे एनिमल्स की चीर फाड़ करते हैं, कैसे उनको डाइसेक्ट करते हैं, मैं भी दोषी हो सकता हूँ। बहुत लोगों ने कुछ कुछ बोला, बट उसने कहा किसी का कोई रोल नहीं है, मैं ऐसा ही था। वो बाय जन्म कैनिबल था। और ऐसे लोग हैं धरती पे भी जो कैनिबल्स बाय बर्थ होते हैं, उनको कोई सिखाता थोड़े ना है कि ऐसा करो।
तो ऑब्सेशन नहीं होना चाहिए और ऑब्सेशन जिसमें होता है उनको लोग आसानी से फंसा भी लेते हैं। प्यार भरी दो बातें बोल दो, दो रोमांटिक बातें बोल दो, दो लाइन सुना दो, तारीफ कर दो थोड़ी, वाह वाह वाह, you are so handsome, you are so gorgeous, you are so sexy, beautiful, बस सब भूल गए अपना एजेंडा और उनके पीछे पीछे चल दिए। And I am not saying कि ये गलत है, ये स्टेजेस हैं लाइफ की। जब तक आप इन रस्तों से नहीं गुजरोगे तो आपको कैसे पता चलेगा कि असली प्यार क्या है। असली प्यार में एक शब्द भी नहीं बोलना पड़ता, पता आपको, एक वर्ड भी नहीं बोलना पड़ता और आपको सब समझ में आ जाता है। ना कोई ऐसी रिक्वायरमेंट होती, ना कोई ऐसी चाहत होती है जैसे कि इसमें है क्वेश्चन में, शादी होगी या नहीं होएगी, और उसी से होएगी जो मेरा ट्विन फ्लेम है। पहले ये तो जान लो कि वो ट्विन फ्लेम है भी या नहीं है। आपको किसने बोला वही आपका ट्विन फ्लेम है? जैसा कि मैंने कहा ट्विन फ्लेम तो बंदा खुद होता है, सामने तो बाकी सब मिरर्स मिलते हैं उसको, शीशे मिलते हैं, जो जैसी स्टेज पे होगा उसको वैसा ही बंदा मिलेगा सामने। अगर आप फॉल्स ट्विन जर्नी में अभी तो फॉल्स ट्विन मिलेगा, अगर आप Karmic जर्नी में तो Karmic मिलेंगे। तो ट्विन फ्लेम्स की लाइफ में सब आते हैं, Karmic, फॉल्स ट्विन्स, सोलमेट सब आते हैं, ताकि सब अपने अपने तरीके से उनको मिशन तक पहुंचा सके। मेन पर्पस तो मिशन वर्क करना है, जिस चीज़ के लिए पैदा हुए हो, काम करने के लिए आए हो, कुछ सिर्फ रोमांस करने के लिए नहीं आए हो। रोमांस करने की सोचो भी मत, और रोमांस से ही सारा प्रॉब्लम हो रहा आपको। अगर इतना रोमांस नहीं घुसाया होता वर्ल्ड ने प्रोग्रामिंग करके, क्योंकि देखो जो मैंने कहा जो पैदा ही राक्षस हैं, जो डीमंस हैं, उनकी तो कोई प्रोग्रामिंग भी उनको सुधार नहीं सकता, क्योंकि राक्षस कभी ये नहीं कहता कि वो गलत है। राक्षस का मतलब जिसे टाइप के लोगों की डीमंस की मैं बात कर रही हूँ, डिमोनिक एनर्जी वाले लोगों को कभी लगता ही नहीं वो गलत है। जो hard core cold blooded narcissist होते हैं वो कभी सुधर ही नहीं सकते इस जन्म में, क्योंकि उनको कभी लगता ही नहीं वो गलत है। ट्विन फ्लेम को फिर भी लगता तो है कहीं ना कहीं कि मैंने गलती की, मैं गलत था या गलत थी, या मुझे ऐसे नहीं कहना चाहिए था, शायद मैंने ज़्यादा कह दिया, या शायद मेरी लाइफस्टाइल चॉइस ख़राब थी, या मैंने वो गलती कर दी, या वहाँ चला, नहीं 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 मुझे तो ठीक होना है। सारे ट्विन फ्लेम्स जितने भी ये वीडियोस देख रहे हैं इस वक्त, जितने भी आप लोग देख रहे हो, चाहे आप स्टार सीड हो, चाहे आप ट्विन फ्लेम हो, चाहे लाइट वर्कर हो, कुछ भी हो, आप हो तो असेंशनर, जो भी आप कर रहे हो ना, आप यहाँ क्यों बैठे हो? क्योंकि आप खुद को सुधारना चाहते हो, आप पता लगाना चाहते हो दोष कहाँ है, गलती कहाँ है, कमी कहाँ है, पता लगाना के लिए आए हो। ऐसे ही लोग आगे कुछ कर पाते हैं जो खुद को समझे मैं परफेक्ट हूँ, मेरे में कोई फ्लॉ नहीं है, मेरे में कोई कमी नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो आप कैसे वो फिर ठीक होएंगे? वो ठीक हो ही नहीं सकते। वो बाय नेचर कुदरतन ऐसे हैं। कुदरत में हर तरह के जीव जंतु हैं, दृश्य भी और अदृश्य भी। आपको वही दिखाई देगा जिसके लिए अभी आप तैयार हो। बहुत अच्छी बात कही थी गुरु नानक देव जी ने कि शेर का दूध पीने के लिए और शेर के दूध को जमा करने के लिए सोने का बर्तन चाहिए।
नॉर्मल मेटल में आप शेर के दूध को स्टोर नहीं कर सकते, उसकी जो एसिडिक वैल्यू होती है बहुत ज़्यादा होती है, कोई पी भी नहीं सकता आसानी से टाइगर मिल्क। टाइगर मिल्क को जब स्टोर किया जाता है तो उसको केवल और केवल सोने के बर्तन में, एक सोना ही ऐसा मेटल है जो उसको धान सकता है, जो उसको सह सकता है उसकी एनर्जी को। तो पहले उस बर्तन को जो मिट्टी का है या जो लकड़ी का है या फिर जो किसी और मेटल का है, पहले उसको सोने का बनना पड़ेगा या पत्थर का बनना पड़ेगा, तब जाके उसमें टाइगर्स मिल्क स्टोर हो सकता है। तो अगर आपको एक्चुअली में ट्विन फ्लेम एनर्जी को एक्सपीरियंस करना है ना, जब आप ट्विन फ्लेम जब ब्लेंडिंग शुरू होती है ना, तब असली चीज़ पता चलती है। तो उसके लिए बहुत कुछ सहना पड़ता है और ये कभी ख़त्म नहीं होता। टेस्ट तो होते रहेंगे, होते रहेंगे, होते रहेंगे, क्या क्या नहीं होता, किस किस तरह के दुख नहीं होते, मगर साथ में इतना लव मिलता है, इतना अनकंडीशनल लव मिलता है, इतना मोटिवेशन मिलता है, इतना सपोर्ट मिलता है, इतना कुछ मिलता है कि धीरे धीरे मिलता है। लेकिन तो अगला क्या था सेकंड पार्ट इस क्वेश्चन का, उस पर आ जाते हैं। सेकंड पार्ट था कि हाँ वही ट्विन फ्लेम है तो क्या वो दोनों आपस में रिलेशनशिप में आएंगे? आ सकते हैं, क्यों नहीं आ सकते? अगर मैंने क्या कहा, लिखा है आना तो आएंगे, पर ज़रूरी नहीं है आए भी। कई ट्विन फ्लेम्स फ्रेंड्स बन जाते हैं, कई ट्विन फ्लेम्स साथ में मिशन करते हैं। ट्विन फ्लेम्स भी दो बड़ी मुश्किल से मिलते हैं, जैसे श्री राम और सीता, दोनों में ट्विन फ्लेम एनर्जी थी, वो दोनों कि, कितने उन्होंने दुख उठाए, लेकिन प्यार कभी कम नहीं हुआ, बढ़ता ही गया। और फिर भी दोनों बहुत स्टबन थे। पहली स्टबननेस श्री राम ने दिखाई जब एक्साइल पे भेज दिया कि मैं तुम्हारा त्याग करता हूँ, पत्नी का ही त्याग करता हूँ। उन्होंने सीता का नहीं, पत्नी का, पत्नी शब्द यानी कि पत्नी रिलेशनशिप का त्याग किया। सीता जी का त्याग तो वो कभी कर ही नहीं पाए, वो तो उनके दिल में रहती थी, उनके रोम रोम में थी। तो उन्होंने कहा मैं इस पत्नी, जो ये लोगों को जो ये प्लेजर लग रहा है, लेजर लग रहा है, जो सुख लग रहा है लोगों की नज़र में, जो लोग इतनी बातें बना रहे हैं मेरे बारे में, तुम्हारे बारे में, तो मैं उन लोगों के को कहता हूँ मैं उनका दास हूँ, मैं सर्वेंट हूँ, मुझे नहीं चाहिए ये सुख, मैं इस सुख के बिना चाहे जैसे भी जीना हो जी लूँगा, बट मैं ये सुख ही त्यागता हूँ। और त्याग दिया, कितना स्टबन डिसीजन था, कितना डिफिकल्ट। स्टबन हमेशा नेगेटिव नहीं होता वर्ड, स्टबन होते हटी, जिद्दी, करके दिखाएंगे, वो भी स्टबन होते हैं। और उधर जब सीता जी को वापस आने का मौका मिला, जब प्रजा भी रोने लगी, जब सब माफ़ी मांगने लगे, तब श्री राम ने बोला कि मेरे पुत्रों को और तुमको मैं वापस रानी बनाना चाहता हूँ। प्रजा में जो ये कंफ्यूजन है आप ही इसे क्लियर करिए, आप ही कोई ऐसा प्रमाण दीजिए, कुछ ऐसा कीजिए कि प्रजा के अंदर जो ये अपवाद है ये हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए, ताकि आप मेरे साथ सिंहासन में बैठ सको। यहाँ पे वो मान सकती थी, वो तो miraculous divine feminine divine being है वो, who is in singularity, वो तो कुछ भी कर सकती थी। श्री राम से पहले सीता जी का असेंशन हुआ था, पर उन्होंने भी कर्सेस झेले थे। एक तोता का कर्स था, तोता तोती की जोड़ी की कर्स थी उन पे कि प्रेगनेंसी में ही तुम्हारा हस्बैंड तुम्हें छोड़ेगा, क्योंकि बचपन में उनसे गलती हुई थी। उन्होंने उसको भी फिर एक्सेप्ट किया उस टाइम पे कि ठीक है, ये मेरा कर्स है इसका मतलब। और विष्णु ने वृंदा के साथ जो छल किया था, लक्ष्मी जी ने थोड़ा ना किया था, फिर भी वो साथ देने आई कि अगर मेरे स्वामी, मेरे पति, मेरे विष्णु जी वहाँ जा रहे हैं तो मैं भी जाऊंगी, उनकी पूरी हेल्प करूंगी। क्योंकि पति ने अगर छल किया, पति ने अगर वृंदा के साथ छल किया तो पति कोई खुशी खुशी थोड़े ना कर रहे थे। जो जो भी इंसान किसी से प्यार करता ना सच्चा, वो किसी और के साथ ऐसे जा नहीं पाता इस तरीके से, वो भी जिस वे में उनका वृंदा के साथ हुआ था छल। तो वो आई, वो भी एक कर्स के थ्रू आए थे दोनों। तो पूरी लाइफ में उनके कर्सेस थे, फिर भी हर कर्स को वो अपना वरदान बनाते गए और चलते गए। सीता जी ने अपनी स्टबर्ननेस कब दिखाई? हटी कि मैं भी हट कम नहीं हूँ, तुमने भी अगर मेरा त्याग किया था इस प्रजा के कहने पे, तो आज इसी प्रजा को मैं ऐसा प्रूफ दूंगी, ऐसा सबूत दूंगी कि आज के लिए नहीं हमेशा के लिए सब चुप हो जाएंगे। क्यों हमेशा स्त्री परीक्षा दे, परीक्षा भी दूंगी पर सिंहासन पे नहीं जाऊंगी, नहीं बनना मुझे रानी वानी, कुछ नहीं बनना मुझे। मेरे बच्चे थे दोनों, मिशन था मेरा, मैंने बच्चों को बड़ा किया, मैंने जब रावण ने मुझे किडनैप किया मैंने खुद को बहुत संभाला, मैंने अपने तप किए उस वक्त भी सारे, तपस्या करी मैंने, मैंने उस रावण को डरा के दूर रखा, वो कभी मुझे मेरे पास नहीं आ पाया डर के मारे, इतनी वो स्ट्रांग थी। रावण तो डरता था सीता जी से, उठा के तो ले आया, तब तो बेवकूफ़ी कर दी शूर्पणखा के चक्कर में, उठा के तो ले आया, लेकिन अब तो बेइज्जती भी हो जाएगी अगर रिटर्न कर दिया तो। था कुछ नहीं उस रावण के अंदर, ही वॉज अ खोखला पर्सन। जिस बंदे में कुछ होता है ना, वो किसी की पत्नी को कभी नहीं उठाता, सिर्फ पत्नी नहीं, वो किसी से प्यार करती हैं, वो श्री राम से प्यार करती हैं, उनकी लवर है, डिवाइन लवर, इटर्नल लवर है। आप कैसे उनको अलग कर सकते हो इस तरीके से? और फिर कह रहे हो मेरे साथ रहो, पागल है वो, पागल ही था। दो तरह के पागल होते हैं, एक होते हैं अच्छे पागल, सही पागल, जो किसी सही चीज़ में घुस जाते हैं, और दूसरा होता है रावण जैसा पागल जो अपनी ईगो के, अपने से इतना प्यार करें, अपनी आइडेंटिटी से, अपनी इस मटीरियलिस्टिक आइडेंटिटी से इतना प्यार कर रहे हैं कि पागल हो गए, उसके लिए इतना कुछ कर रहे हैं, उस इमेज को पॉलिश करने के लिए। तो वो तो वही कर रहा था, अब उठा के तो ले आया, जब लेकर आया तो बाप रे बाप, यहाँ जाएंगे तो सर के दस सौ टुकड़े हो जाएंगे, मर जाएंगे। ना ना भैया ना, यहाँ यहाँ कभी कंसेंट नहीं मिल सकता, उसको पता था, लेकिन अब रख लिया तो वापस भी नहीं कर सकता। एक एक करके सब मरते गए उसके आगे, एक एक करके वो बर्बाद हो गया। उसकी सोने की लंका जो उसने इतने घमंड में अपने ही भाई कुबेर की चुराई थी, फिर वो लंकापति बन के घूम रहा था। ये रावण भी भाई साहब इंडिया में ही पैदा हुए हैं, रावण भी इंडियन थे। त्रेता युग में रावण पैदा हुआ था और एक गांव था, वहां पे ऋषि विश्रवा ने शिवजी के शिवलिंग की वहां पे स्थापना की थी और उसकी बाद रावण का उस घर में जन्म हुआ था।
और वो अगेन मैं कहना चाहती हूँ क्योंकि बहुत से लोगों को ये इन्फॉर्मेशन क्लियर नहीं होती है। रावण को बहुत लोग परम शिव भक्त कहते हैं और बहुत, हाँ वो तो शिव भक्त था, उसने शिव तांडव स्तोत्रम लिखा, ये वो। मैं बताती हूँ, वो शिव जी को भी चैलेंज करने गया था, शिव जी के पास भी गया था वो लड़ने, मैं डिस्ट्रॉय कर दूंगा ये वो। नंदी महाराज को उन्होंने बोला अरे क्या कर रहा है ये पागल आदमी, शिव जी से पंगा लेने गया था वो। जब शिव जी ने उसके दोनों हाथ दबा दिए पहाड़ के नीचे, उसका नाम तब तक रावण नहीं था, उसका नाम तब दशानन था। दशानन की एक विद्या होती दशानन बनने की, वो उसके फादर ने बनाई थी जो दस सरों की थी। तो कैकसी ने वो विद्या अपने पुत्र रावण को दी, तो वो दशानन उसका नाम था, लेकिन रावण नाम तो शिवजी ने ही रखा था। और रावण नाम कोई अच्छा नाम नहीं है, एक मौकरी वाला नाम है। इतनी जोर से रोया था वो जब हाथ उसके फंस गए पहाड़ी के नीचे, इतना जोर से वो रोया, इतना उसने शोर मचाया, तो उस शोर को, उस रावण, उस रावण की वजह से वो रावण बन गया फिर। और शिवजी ने उसे माफ कर दिया। तो वो उनकी, तब तो पता चल गया ना किस कहाँ फंस गए यारो, यहाँ पे तो भैया बहुत सब बर्बाद हो जाएगा। तो फिर उसने शिवजी की भक्ति करी उसके बाद, फिर वो शिवजी को प्लीज करा उसने, उसने सब कुछ जो भी बोला उनको। फिर और ये तांडव स्त्रोत भी जो उसने गाया था वो उसी रो, रोने में गाया था, जब उसके हाथ फंस गए, अपने आप को बचाने के लिए, अपनी लाइफ को बचाने के लिए उसने वो उनकी प्रेज में वो गाया था। फिर उन्होंने उसको बोला चल ठीक है, आ गई समझ, हु इज द डैडी, पापा कौन है तुम्हारे। तब जाके वो भक्त बना था। और उसके बाद उसने शिवजी के भी अगेंस्ट हो गया था, वो शिवजी को लेके लंका में आना चाहता था पर वो ला नहीं पाया। फिर वो शिवजी के अगेंस्ट बोलने लग गया था। तो ये बहुत लंबी कहानी है, अभी मैं उसमें नहीं जाऊंगी। अभी इस क्वेश्चन का यही जवाब है कि कुछ भी हो सकता है, आप सिंगल भी हो सकते हो, डिवोर्सी भी हो सकते हो, आप मैरिड भी हो सकते हो, आपको शादी करने का बिल्कुल मन नहीं हो सकता और आपका मन बहुत भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है इस, इस वर्ल्ड में। डिवोर्सेस वाले भी होते हैं ट्विन फ्लेम एनर्जी में। तो अब आप इनर वर्क करोगे ना, तब आपको ये सारे, अभी तो मैं आपको थ्योरी क्लास दे रही हूँ एक तरह से, ये आपकी क्लास चल रही है। जब इंसान के दिमाग में बातें जाती, थ्योरी घुसती है, तो ही तो वो उसके बारे में सोचता है। फिर होता है प्रैक्टिकल क्लास। जब आपका प्रैक्टिकल होएगा ना, फिर आपको सारी बातें बिना कुछ प्रॉब्लम के आराम से समझ में आ जाएगी। कहोगे हाँ जी समझ आ गया, अभी और प्रैक्टिकल नहीं करना, इनफ हो गया, मेरे को सीख लिया मैंने। जब आप किसी को सही करते हो ना, तो वो जब उसकी होती है रगड़ाई, पहले वो आपकी रगड़ाई होएगी। जब रगड़ाई होती है ना, जब रगड़ाई के बाद आप जब कहते हो बस बहुत हो गई रगड़ाई, अब मैं ठीक हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, अब मैं सब खुश हूँ मैं अब, तब उसकी रगड़ाई रुक जाती है। फिर तब वो बंदा चेंज होता है, या बंदा बंदी जो भी चेंज हो जाते हैं उसके बाद, क्योंकि उनको समझ में आ गया। अब रावण ने रगड़ाई उसकी हुई पर वो चेंज नहीं हुआ, उसने अपनी ईगो कभी नहीं छोड़ी, गलत काम करने नहीं छोड़े, सब गलत किया उसने क्योंकि उसकी रगड़ाई हुई, पर उसने चापलूसी दिखाई। चापलूसी करके उसने सोचा कि मुझे ये वरदान मिल जाए, बट शिवजी ने उसे जो वरदान दिया उन्हीं वरदानों के बाद वो इतना घमंडी हो गया, इतना एरोगेंट हो गया कि उसने फिर सारी और गलतियां करी और उसको बहुत सारे कर्सेस मिले। उसके बाद मंकी कर्स मिला उसको, अपने ही भतीजे नल कुबेर का कर्स मिला उसको, जिस जिस औरत को उसने उठाया, जिस जिस औरत का उसने मान भंग किया, सब औरतों ने उसे कर्सेस दिए। इतने कर्सेस जमा हो गए कि फिर वो बच ही नहीं पाया, क्योंकि बाकी जो चीजें हुई, एक तो था कि वो मानव के हाथों मरेगा, लेकिन जो बाकी उसने इल्यूजन क्रिएट किया हुआ था, माया से जो क्रिएट किया था, वो एक एक करके उसके टूटे। सोने की लंका बह गई, हनुमान जी ने ऐसी आग लगाई बिना माचिस के, बिना तेल के, जो पूरा लंका जला दिया। फिर अंगद वहां पहुंच गया। अंगद का तो ये था सीन कि अंगद को लोगों ने बताया था जी वो रहे रावण, क्योंकि तब तक वो हनुमान जी का जो पिक्चर हनुमान जी ने वहां दिखाई थी वो देख चुके थे। अभी बोले अब ये एक और मूवी हमें दिखा देगा, तो अब प्लीज वहां रावण चले जाइए उनसे मिलने, हम नहीं रोकेंगे आपको, कौन रोक सकता है। फिर एक अंगद जी का एक वो पैर भी नहीं हिला पाए, पैर रख दिया यूं जमीन पे तो हिला नहीं पाए। तो धीरे धीरे रावण के जितने भी कर्सेस थे, वानरों के हाथों ही उसकी बेइज्जती लिखी थी। जो वानरों को भी बहुत कम समझता था वो, एनिमल्स को कैनबल भी था वो, जानवर खाता था, मांस खाता था वो, एक मांसाहारी था वो। ब्राह्मण होने के बावजूद, ब्राह्मण को मांस नहीं खाना चाहिए दोस्तों। ब्राह्मण के अगर आप घर में पैदा हुए, आजकल तो सारे ब्राह्मण, कितने ब्राह्मण मांस खा रहे हैं, चिकन नॉन वेज सब खा रहे हैं। पाप लगता है ब्राह्मणों को बहुत ज्यादा, क्योंकि आपको वो, आप शूद्र नहीं बने, आप नीचे जाति में नहीं, क्योंकि जो शूद्र हैं बाय बर्थ, आपने देखा उनकी कितनी हार्ड लाइफ है, कितनी डिफिकल्ट लाइफ है, कौन से जॉब्स करते हैं, उनको खाना भी मुश्किल से नसीब होता है। तो उनको फिर भी बहुत चीज़ें कहते हैं ठीक है इसको पाप नहीं लगेगा, ये बेचारा क्या करे। पहले के इंडिया में जितने भी लोग थे सब शाकाहारी थे, केवल मांस बहुत गरीब लोग खाते थे, बहुत गरीब लोग। आजकल तो सब्जी सस्ती हो गई और मीट महंगा हो गया। पहले मीट इतना सस्ता होता था, कोई जानवर मर गया तो कोई किसी किसी ने ऐसे शॉप खोली होती थी, ये भी एक धर्म का काम था कि कोई मर गया, कोई जंगल में उसकी लाश मिली या कोई किसी को चोट लग गई, एक्सीडेंट केस हो गया, चलो भैया उसका काट के मीट किसी के तो काम आए। जैसे गिद्ध होते हैं ना, तो उन बेचारों ने इतना सफ़र किया है। आप कभी भी अपने घर के आसपास देखिए, जो हमारे लोअर क्लास के लोग होते हैं वो बेचारे कितने मेहनत करते हैं, जिनको ये जॉब्स भी करनी होती है, जो कूड़ा उठाने वाले होते हैं डेली, वो हमारे घरों से वो कूड़ा जिसको हम देखना भी नहीं पसंद करते, जिसको हमें लगता है स्मेल आ रही है, वो सबका कूड़ा इकट्ठा करते हैं, फिर उसको बिनते हैं, उसको छानते हैं, उसको किसी को मशीन में डालते हैं, किसी को वहाँ फेंक कर आते हैं। ये सब वो अपने हाथों से करते हैं दिन भर, सुबह से लेकर रात तक। फिर झाड़ू लगाते हैं गलियों में, सारे स्वीपर्स होते हैं, कितनी मेहनत करते हैं। हमें ऐसे लोगों का सम्मान करना चाहिए। हमें ऐसे लोगों को देख के इम्प्रेस होना चाहिए इनसे, इंस्पिरेशन लेनी चाहिए। बाकी आप कर उनके लिए ज़्यादा नहीं पाओगे क्योंकि वो कर्मों का भी एक केस होता है, कर्मों का भी भुगतान करने आते हैं लोग, तो तरह तरह के फैमिलीज में पैदा होते हैं। तो अगर आप ब्राह्मण हैं तो आपको नहीं खाना चाहिए, पर क्षत्रिय हैं वो भी नहीं खाते। अब क्षत्रियों में भी बहुत गलत गलत प्रथाएं चल रही हैं। आप देखिए, एक मुझे वीडियो आया था, किसी ने भेजा था, एक कोई मंदिर है वहाँ पे बकरों की बलि दी जाती है, पूरे मंदिर में खून ही खून, खून ही खून। कहते हैं कि माँ बलि मांग रही। माँ ने कभी बलि नहीं मांगी किसी बेजुबान की, किसी इनोसेंट की। राक्षस की बलि मांगती हैं वो, राक्षस का सर काट देती हैं। वो है काली, जिसने ऐसे ऐसे रक्त बीजों को मार दिया। क्यों काली ने खून पिया? क्योंकि वो जो रक्त बीज थे वो खून गिरते की जमीन पे वो पैदा होते थे, बढ़ जाते थे, तो वो कभी ना बढ़े इसलिए खून पी गई सबका। वो है काली, उनको ऐसी बलि चाहिए, किसी बच्चे की बलि, किसी एनिमल की बलि उन्हें नहीं चाहिए होती। बट बड़े बड़े मंदिरों में ये बेकार की चीजें हो रही हैं, नॉन इंसानियत वाली चीजें, वो भी भगवान के नाम पे आप ऐसे बड़े बड़े पाप कर रहे हैं लोग। तो इसीलिए मेरे ख्याल से क्वेश्चन का तो मैंने बहुत अच्छे से कोशिश तो करी है, जवाब दे दिया है, बाकी आप लोग ही बताओगे कोशिश कितनी आपको पसंद आई मेरी, और अगर नहीं भी आई तो क्या कर सकते हैं। तो चैनलिंग है, जो जो अंदर से जो आता है इंट्यूटिवली हम वही बोलते हैं, टेलीपैथिकली, इंट्यूटिवली और वाया डाउनलोड्स, वही बोलना होता है। तो यहीं पे मैं इस वीडियो को पॉज करती हूँ। अगर आपको personal session चाहिए, मुझसे रीडिंग चाहिए या थेरेपी करनी है, थेरेपी तो मैं सबको रेकमेंड करूँगी, स्पेशली उनको जो काम भी कर रहे हैं, जो अफोर्ड भी कर सकते हैं, जो बेचारे अभी कुछ भी नहीं कर रहे हैं, जिनकी डार्क नाइट चल रही है या कोई दिक्कत है उनको, तो वो तो प्लीज़ कंटेंट को जितना यूज़ कर सकते करें। जो नहीं ऐसा करें, जो अब आ गए हैं, फाइनेंशियल रूट चक्रा हील हो गया उनका, क्योंकि उनकी वो जर्नी फिर अब ऊपर ऊपर जाती है ना, तो फाइनेंसेस भी क्लियर होने लग जाते हैं, धीरे धीरे ये प्रॉब्लम ख़त्म हो जाती है। फिर आपको मिशन वर्क भी करना होता है ताकि आप उन पैसों को सांसारिक प्रलोभनों में ना ख़त्म कर दो। अपनी कमाई का एक बड़ा हिस्सा आपको मिशन में डालना होता है और फिर वैसी ही लाइफस्टाइल जीनी होती है जो मिशन के लिए मैचिंग होती है। मिशन वर्क करने वाले लोगों को वर्ल्डली लाइफ सूट नहीं करती है, ना वो रह सकते उसमें। तो आपको फिर अपनी लाइफस्टाइल भी ऐसी बनानी पड़ेगी कि आप पूरी तरह से जो भी आप कर रहे हैं उसमें आप हंड्रेड परसेंट दे सकें, आपको प्रॉब्लम्स ना आए। अगर आपको कोई ऐसा लाइफ पार्टनर मिलता है जो आप ही के जैसा है तो why not, please go ahead. पर मैं लोगों को यही रेकमेंड करूँगी, जितना मेरा फील कह रहा है, फीलिंग कह रही है, कि आप पहले खुद को सक्षम बनाइए, फिर इस चीज़ के बारे में सोचिए। ये वो ज़माना नहीं रहा, ये हमारे मम्मी पापा का ज़माना नहीं रहा जिसमें सोलह सत्रह अठारह बीस साल में शादी हो जाती थी।
अब वो ज़माना जा चुका है। अब आप थर्टी थर्टी फाइव, फोर्टी में भी आप कर सकते हो, आपको कोई कुछ नहीं कहेगा अगर करना चाहो तो। किसी गलत व्यक्ति से करके, धक्के खा के, सिर्फ कुछ मटेरियलिस्टिक प्रलोभनों की वजह से शादी मत करो। करो तो ऐसे से करो जो आपको लगे कि हाँ, लेकिन अगर आपकी हो गई और आपको मिल गया एक ऐसा पार्टनर जिसको आप टॉलरेट भी नहीं करना चाहते, तो आपको उसको भी टॉलरेट तो करना पड़ेगा। जैसे मीरा जी ने किया था। मीरा जी के हस्बैंड बहुत अच्छे थे, राणा जी उनसे प्यार भी करते थे, बट उनको भक्ति का कुछ पता ही नहीं था, ये क्या कृष्ण कृष्ण करती है। वो इतने जेलस हो गए कृष्ण से ही। और बाद में क्योंकि मीरा भी वेजिटेरियन थी और मीरा भी बहुत स्ट्रांग लेडी थी, जैसे सीता जी ने, let me complete that part, फिर चैनल को, इस चैनलिंग को क्लोज करते हैं। जैसे सीता जी ने जब सिंहासन मिला तो मना कर दिया। किसके लिए मना किया? हम जैसों के लिए, आने वाली औरतों के लिए, आने वाले पुरुषों के लिए, आने वाले समाज के लिए। ये गलत है, मैं इसे एक्सेप्ट नहीं करूंगी। मुझे क्या करना है राजपाट का, सिंहासन का, मैं धरती में जाऊंगी अपनी माँ के पास। ऐसे ही मीरा थी। मीरा को भी बहुत समझाया, ये कर लो वो कर लो। पहले ही दिन शादी के उन्होंने बलि के प्रसाद को खाने से और पकाने से, बनाने से और पकाने से मना कर दिया। बोला कि मेरे भगवान ने ये धरती बनाई है, ये जीव जंतु बनाए हैं, मैं इनको कैसे खा सकती हूँ और मैं इसमें पार्टिसिपेट नहीं। फर्स्ट डे पे ही इतनी वो स्ट्रांग लेडी थी। और अब जो ऐसी हो तो फिर ऐसी फैमिली में आ गई अगर, तो क्या करे। राजपूत तो वो भी थी ना। फिर धीरे धीरे सारी प्रॉब्लम्स को फेस करती रही। फिर पति ने भी उनको छोड़ दिया, बट उन्होंने नहीं छोड़ा। उन्होंने कहा अब मेरी किस्मत में है, मैं तो वैसे भी कृष्ण से प्यार करती हूँ, मैं तो भक्त हूँ कृष्ण की, तो मुझे क्या, मैं तो मीरा हूँ, मुझे क्या, अब शादी हो गई तो हो गई। बट धीरे धीरे जैसे जैसे उनका असेंशन सॉल्व होता गया, एटलीस्ट उनके हस्बैंड उनके साइड हो गए, उनकी रिस्पेक्ट करने लगे। बट क्योंकि वो डार्क एज में पैदा हुई थी तो हस्बैंड ने सपोर्ट नहीं किया, हस्बैंड कमज़ोर थे उनके, इस मामले में वीक थे। फैमिली का साथ दिया उन्होंने, क्योंकि उनकी परसेप्शन के हिसाब से मीरा जो जो करती थी वो उनके लिए अच्छा नहीं था, उनकी परिवार की इमेज के लिए। और मीरा ऐसा कुछ भी नहीं करी थी। सोचो आज तो लोग शादी और इसकी उसकी बातें कर रहे हैं, इंडिपेंडेंट वुमेन बन रहे हैं लोग, फाइनेंशियली स्ट्रांग हो रहे हैं लड़के लड़कियां, अकेले रह रहे हैं आज की डेट में। बहुत से, बहुत से तो मैं नहीं कहूँगी, काफ़ी कुछ मैं देख रही हूँ, मेरी रियलिटी में तो है गाइस, तो मैं तो अपना ही बताऊँगी ना अभी इस वक्त। तो उस टाइम पे वो अकेले रहीं, उस टाइम पे उन्होंने सारी चीज़ें खुद करी। फिर उनके हस्बैंड उनके पास आए तो उन्होंने मना कर दिया कि नहीं, अब मैं अपनी लाइफ में खुश हूँ, आपने मेरे को छोड़ दिया कोई बात नहीं। हस्बैंड कभी सपोर्ट कर ही नहीं पाया उनको। और आखिरी में जब विष का प्याला भी मिल रहा था तब भी पति ने आके समझाया कि माफ़ी मांग लो, जो ये कहते हैं कर लो, हाँ में हाँ मिला लो और सुख से जियो।
और ये बोलते हुए भी मीरा के चेहरे से इतनी लाइट आ रही थी कि उनको देखा भी नहीं, वो ऐसे हो रहे थे कि मुझे दिखाई नहीं दे रहा। वो मीरा के नूर से, मीरा का जो ऑरा था, जो मीरा की पूरी पर्सनालिटी थी, वो इतनी अमेजिंग हो गई थी टुवर्ड्स the end कि उनके हस्बैंड उन्हें देख भी नहीं पाते थे, इतनी शाइन थी उनके ऊपर। बट वो तो नहीं देख पाए ना दूसरे लोग उनकी शाइन को, उनकी लाइट को, और जहर दे दिया, एक प्याला जहर दे दिया। पर क्या मीरा ने अपने पति के लिए कभी गलत बोला? राणा जी को वो कहती थी आप तो मेरे राणा जी हो, पर कृष्ण से मैं बहुत प्रेम करती हूँ, मैं उनको नहीं छोड़ सकती। बहुत दिक्कतें आई। फिर मीरा जी ने भी नाम सिमरन किया, राम नाम का सिमरन किया। उनके गुरु जो थे वो भी लोअर कास्ट के थे, एक चमार गुरु थे। इसकी भी उनको सुनने को पड़ी कि तुमने ऐसे इंसान को अपना गुरु क्यों बनाया। उन्होंने कहा तो गुरु है, गुरु तो कोई भी हो सकते हैं, उसमें क्या है। गुरु ने उनको राम नाम का मंत्र दिया, उन्होंने राम राम जपते जपते उनकी असेंशन जर्नी बहुत अच्छी हो गई। फिर कबीर जी ने राम नाम जपने के लिए कहा, गुरु नानक देव जी ने राम नाम दिया सबको, जितने भी मास्टर्स हैं, इवन बुद्ध ने भी अंगुलीमाल को राम नाम ही दिया था। बट अब क्या होता है कि क्योंकि वो ढाई हजार साल पुरानी बुद्ध की जो नॉलेज थी वो केवल वो विपश्यना के ही फॉर्म में अब रह गई। बुद्ध की जो जितनी भी विद्याएं थी, टेक्निक्स थी, वो इतनी पुरानी हो गई थी कि वो लुप्त हो गई थी। लेकिन ये प्रिडिक्शन भी हुई थी कि ढाई हजार साल के बाद बर्मा से ही, जिस कंट्री ने उसे संभाल के रखा, वहीं से ये वापस भारत में आएगी अपने ओरिजिनल प्लेस में, और फिर से ये फैलने लगेगी। लेकिन उसका एक जो कहते कड़ी है नाम सिमरन की, वो मिसिंग है इस वक्त। ये मुझे लगा क्योंकि मैंने काफ़ी कोर्सेज करे, तो मुझे, क्योंकि मैं बचपन से नाम सिमरन करी थी, फिर मैंने टोटली विपश्यना करी, जो जो वहाँ पे सिखाया गया पूरा किया, अपनी नाम सिमरन वाली चीज़ को मिक्स भी नहीं किया। पर धीरे धीरे मुझे ऐसा लगने लगा कि अगर इसमें ये चीज़ ऐड हो गई तो ये बहुत बूस्ट हो जाएगी, बहुत अमेजिंग हो जाएगी उसके बाद। तो भगवान बुद्ध ने भी लोगों को क्या सिखाया, be real, be yourself. वो भी राजा थे, उनकी भी शादी हुई थी my friends, उनकी भी शादी हुई थी, बच्चा भी था, पर उन्होंने सब छोड़ दिया, सब त्याग दिया, क्योंकि उनको लगा कि अगर मैं ऐसे ही जीऊँगा तो मैं आगे नहीं बढ़ पाऊँगा, मुझे कभी सत्य का ज्ञान नहीं होगा, मुझे भी त्याग करना पड़ेगा। वो भी तो खुश थे अपनी मैरिड लाइफ में, लेकिन जो उनके अंदर एक लकूना था, उनके अंदर एक ब्लैक होल था उस वक्त, जिसे वो समझना चाहते थे, वो उनको समझना ही था किसी भी हालत में, जिसके लिए उन्होंने सब चीज़ें छोड़ दी। एक प्रिंस थे, मंक बन गए, वो भी अपनी पत्नी के पास वापस गए थे बाद में। फिर उनकी पत्नी ने भी उन्हें एक्सेप्ट नहीं किया। जैसे सीता जी ने बोला मुझे सिंहासन नहीं चाहिए, बुद्ध की पत्नी ने भी बोला अब क्या फ़ायदा, मैंने अपने लड़के को खुद बड़ा किया है, मैंने अकेले जीवन काटा तुम्हारे बिना, तुमने वहाँ तपस्या की, मैंने यहाँ तपस्या की, अब क्या फ़ायदा, हम खुश हैं अब। फिर यही तपस्या, यही चीज़ उन्होंने अपने बेटे को भी दी फिर बाद में, और सब एग्री हुए उससे।
फिर तो बड़े बड़े राजा महाराजा सब जाने लग गए बुद्ध के पास। यहाँ पे मैं आपको विश्वामित्र जी के बारे में भी बताना चाहती हूँ। विश्वामित्र जो थे वो भी पहले राजा थे, वॉज ऑल्सो राजा। श्री राम के जो गुरु हैं, जिन्होंने श्री राम की शादी का सारा कुछ किया था, ऑर्डर ही दिया था कि जाओ भाग लो, पार्ट लो स्वयंवर में, कोई क्वेश्चन नहीं पूछा श्री राम ने, जो गुरु ने बोला किया। तो वो भी पहले राजा थे, उन्होंने भी सब कुछ छोड़ दिया था और बाद में वो एक असेंशनर बन गए, तपस्या करने लग गए। ठीक है, तो यहीं पे मैं अपने वीडियो को एंड करती हूँ। Thank you so much for being here with me. You can email me, please check the description box, सब कुछ लिखा है वहाँ पे, कोई इतना डिफिकल्ट नहीं है। हाँ, अगर आप एनिमल लवर हो, अगर आप एनिमल फीडर हो, आप फीडर हो, केयर टेकर हो, आप बेजुबानों के लिए कुछ करते हो और आपको कोई प्रॉब्लम चल रही है उसी फील्ड में, तो आप मुझे लिख सकते हो। I will give you free session. All right, so I will see you soon in another one. One love and peace out and जय श्री राम।